Hello friend, welcome back to AC trading Gyan. तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं laurus lab share का टेक्निकल एनालिसिस। जैसा कि आपने देखा laurus lab share के अंदर आज हमें बहुत तेजी दिखाई दी है। इस तेजी के पीछे का क्या रीजन है उसको हम जानने की कोशिश करेंगे और साथ ही में ये बताने की आपको मैं कोशिश करूंगा कि जो तेजी है क्या ये अभी जारी रहेगी या फिर यहाँ से ही कोई रिवर्सल आएगा और वापस से स्टॉक आपको नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड यहाँ पर हम टेक्निकल के साथ साथ इसके फंडामेंटल को समझ लेते हैं, उसके बाद फिर से आते हैं चार्ट पे और आपको बताने की कोशिश करते हैं किस तरह का सिनेरियो यहाँ पर बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड बिना वक्त के बाद स्टार्ट करेंगे। पहले हमारी फंडामेंटल एनालिसिस। फंडामेंटल एनालिसिस के लिए मैं आपको लेकर के आ गया हूँ ट्रिकर टेप पे। और ट्रिकर टेप पे हमें ऐसा मालूम पड़ेगा कि जो स्टॉक है इसका किस तरीके का वैल्यू चल रहा है, हमें इसके अंदर वैल्यूएशन के अंदर भी एंट्री करना चाहिए या फिर इसे भी अवॉइड करना चाहिए। उसके बाद चार्ट पर जाकर के हम देखेंगे क्या बेस्ट एंट्री पॉइंट हमारे लिए यहाँ पर हो सकता है। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं laurus lab का शेयर मैंने यहाँ पे ट्रिकर टेप पे लगाया है, जिसका प्राइस पॉइंट है पांच सौ तेरह रुपए अस्सी पैसे चल रहा है। आज इसके अंदर six point one four percent की तेजी है, लगभग उनतीस रुपए ये आज हमें प्लस में दिखाई दिया है। लेकिन फ्रेंड यहाँ पर जो डाटा निकल करके आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं इसकी जो इंसेंट्रिक वैल्यू अभी चल रही है वो यहाँ पर क्या चल रही है, मोर चल रही है। मतलब करंट प्राइस जो है मोर देने किससे, इंसेंट्रिक वैल्यू से, मतलब इसकी जो मार्केट वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग इसका जो भी प्राइस चल रहा है वो महंगा चल रहा है। तो यहाँ पर अभी आपको इसे अवॉइड करना चाहिए, इसे अभी बाइंग नहीं करना चाहिए। जब थोड़ा सस्ता हो जाए, कुछ सस्ते प्राइस पॉइंट में मिले, उस समय आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ बताया जा रहा है return on equity versus FD rate. तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं आप return on equity versus FD rate की अगर बात की जाए तो स्टॉक यहाँ पर एफडी के कंपेयर में अच्छा रिटर्न जनरेट करने में यहाँ पर सक्षम है, जो कि आपको अच्छा रिटर्न एफडी के कंपेयर में यहाँ पर दे सकता है। डिविडेंड की अगर बात करें तो स्टॉक यहाँ पर डिविडेंड आपको प्रोवाइड नहीं करवाता है। Stock doesn't offer attractive dividend, यहाँ पर डिविडेंड आपको नहीं मिलता स्टॉक से। बात करें अगर एंट्री पॉइंट की तो फ्रेंड आप यहाँ पर देख सकते हैं good time to consider as stock is not in overbought zone. Overbought zone में नहीं होने के कारण ये जो स्टॉक है आपको क्या करेगा, अभी बाइंग करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर अभी ज्यादा बाइंग नहीं हो रही है, मतलब यहाँ पर इसके अंदर आप बाइंग कर सकते हैं। इसके बाद हमारा फ्लैग आ रहा है यहाँ पे नो रेड फ्लैग का पांचवा पॉइंट जो है, ये क्या चीज़ है देख लेते हैं अपन। नो रेड फ्लैग का मतलब क्या होता है फ्रेंड वो जरूर आपको समझाऊंगा मैं। यहाँ पर कोई भी रेड फ्लैग फाउंड नहीं होने का मतलब है, जैसे सपोज कोई कंपनी है उसके पास जो प्रमोटर्स है, उसके जो मेनली मेन प्रमोटर है उनके पास जो होल्डिंग है, यदि वो होल्डिंग को क्या कर दें, गिरवी रख दें और उस पैसे को क्या करें अपने कंपनी के अंदर यूज करें, मतलब उन्होंने अपने शेयर को गिरवी रख के यहाँ से मार्केट से पैसा लिया है, ऐसा यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा है। इसीलिए ये स्टॉक जो है वो A S M G S M listed नहीं है, यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग आपको प्लेस्ड नहीं दिखाई देती। तो ये एक अच्छा पॉइंट फंडामेंटल हमें देखने को मिलता है। बस एक ही पॉइंट है कि अभी इंसेंट्रिक भी थोड़ी सी महंगी चल रही है, तो इसके अंदर थोड़ा सा एंट्री करने में आपको सोचना पड़ेगा। बात करें अगर फोरकास्टिंग के डाटा की, तो ये डाटा किस तरीके का निकल के आ रहा है, तो फ्रेंड यहाँ पर 11 एनालिस्ट की आपको कवरेज मिल रही है, जिसमें से 64% एनालिसिस आपको सजेस्ट करते हैं कि आपको इसके अंदर बाइंग करना चाहिए। मतलब 11 में से लगभग 6 से 7 एनालिसिस आपको सजेस्ट कर रहे हैं बाइंग का रिकमेंडेशन। इसके बाद हम चलते हैं फाइनेंशियल की तरफ। फाइनेंशियल किस तरह के निकल के आ रहे हैं, इसमें हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखेंगे फाइनेंशियल तो higher than industry revenue growth यहाँ पर हुआ है, इंक्रीज इन मार्केट शेयर देखने को मिला है और higher than industry net income भी यहाँ पर देखने को मिला है। मतलब ऑल ओवर देखा जाए तो फंडामेंटली इसके जो फाइनेंशियल है वो बहुत अच्छे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब टोटल रेवेन्यू को भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर टोटल रेवेन्यू कितना आया पिछले चार सालों का हम यहाँ पर देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर आया निकल के। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देखेंगे 2308 रुपए 2019 में था टोटल रेवेन्यू, जो कि अट्ठाईस हो गया बढ़ करके 2020 में और भी ज्यादा बढ़ गया है 2021 में चार हजार आठ सौ सैंतीस और उसके बाद अभी जो चल रहा है उनपचास सौ पचास, चार हजार नौ सौ पचास, लगभग लगभग पांच हजार करोड़ के आसपास का टोटल रेवेन्यू यहाँ पर अभी आपको दिखाई दे रहा है। अगर नेट इनकम की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे नेट इनकम किस तरीके से निकल करके आ रही है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देखेंगे तिरानवे पॉइंट सेवेंटी सेवन करोड़ की नेट इनकम 2019 में हुई थी, दो सौ पचपन पॉइंट सत्ताईस करोड़ की 2020 में हुई थी, नौ सौ तिरासी करोड़ रुपए की इनकम 2021 में हुई है और आठ सौ सत्ताईस जो कि घट गई है 2021 के कंपेयर में यहाँ पर 2022 में। बाकी अच्छी खासी यहाँ पे ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। तो फाइनेंशियल के अकॉर्डिंग देखा जाए तो स्टॉक में अच्छा खासा पोटेंशियल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं होल्डिंग पैटर्न की। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखें म्यूचुअल फंड जो है उन्होंने यहाँ पे अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया है लगभग तीन sorry one point two six percent से। यहाँ पे लो प्लेस परमानेंट होल्डिंग है। इसके अलावा फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो है उन्होंने पिछले तीन महीने में अपनी होल्डिंग को यहाँ पर कांस्टेंट रखा हुआ है। इसके बाद होल्डिंग किसके पास कितनी है वो भी देखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ लगभग सत्ताईस point two seven, twenty seven point twenty seven percent की जो होल्डिंग है वो प्रमोटर के पास है, म्यूचुअल फंड के पास लगभग पांच परसेंट होल्डिंग है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास लगभग चार परसेंट होल्डिंग है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास लगभग बाईस परसेंट की होल्डिंग आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। रिटेल एंड अदर की बात करें तो 41.65% की होल्डिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। फ्रेंड इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके टेक्निकल की। टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं, यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि क्या प्राइस पॉइंट पे हमें बाइंग करना चाहिए। यहाँ पर बहुत अच्छा सिनेरियो आपको दिख रहा है। दो रेंज मैंने यहाँ पर बना रखी है, 579 मतलब 580 से लेकर के 515 रुपए के बीच में स्टॉक ने कामकाज किया है और उसके बाद वहां से नीचे उतरने के बाद वापस अभी काम कर रहा है ये 515 से 440 के बीच में। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं किस तरीके से इसने कामकाज यहाँ पर किया है। ये वाला जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है इस एरिया की मैं बात करूंगा, ये आपका कंसोलिडेशन का जोन है। यहाँ पर ये वाला जो एरिया है ये पूरा कंसोलिडेशन का है, जो कि आपका पाँच सौ से लेकर 580 के बीच में कंसोलिडेट करता हुआ आपको दिखाई दिया है। यहाँ से स्टॉक में गिरावट हुई है, वो गिरावट जो है स्टॉक को यहाँ पर ले आई है पाँच सौ पंद्रह रुपए तक ला करके इसने खड़ा कर दिया। इसके बाद वापस से ऊपर गया स्टॉक और ऊपर की तरफ 580 को टच करने के बाद स्टॉक में फिर आपको गिरावट देखने को मिली है और स्टॉक धीरे धीरे गिरता हुआ कहां पर आ गया है वापस से आप देखेंगे 515 के प्राइस पॉइंट पे आपको देखने को मिल गया है। यहाँ पे इसके अंदर ब्रेकआउट हो जाता है, नीचे की तरफ ब्रेकडाउन हुआ है। इस ब्रेकडाउन को यहाँ पर नीचे एकदम से क्या करा है इसने 440 तक पुश कर दिया नीचे की तरफ। देखिए पिछले तीन दिनों में इतना यहाँ पे क्या कर रहा था इसने पुश कर दिया था। उसका स्टॉक फिर से ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट होता है और धीरे धीरे चलते हुए स्टॉक 515 के लेवल को क्या कर देता है यहाँ पर टच कर देता है। इसके बाद इस स्टॉक के अंदर फिर से कंसोलिडेशन आया है फ्रेंड, आप देखेंगे यहाँ पर तो ये कंसोलिडेशन का जोन आपको फिर से दिखाई दे रहा है जो कि पाँच सौ पंद्रह रुपए के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ से हल्की सी गिरावट हुई है और इस गिरावट के बाद आज आप देख सकते हैं एक बड़ी सी क्या बन गई है, ग्रीन कैंडल यहाँ पर बन गई है। तो फ्रेंड अगर ये ग्रीन कैंडल इस लेवल को तोड़ देती है पाँच सौ पंद्रह को और ऊपर जो ये दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज आ रहा है ये भी अगर ब्रेक हो जाता है तो आपको पाँच सौ अस्सी तक भी स्टॉक फिर से जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ ब्रेक हो, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज पे यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की तरफ आया था, तो दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ ब्रेक होना जरूरी है। उसी के बाद इसके अंदर ऊपर की तरफ का पोटेंशियल मुझे सही तरीके से दिखाई देगा। आज के वॉल्यूम की बात करें तो अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसके अंदर आज क्या हुआ है, बाइंग हुई है, बहुत तेजी से बाइंग हुई है। इस कारण से स्टॉक में इतनी तेजी हमें दिखाई दी है। अगर यहाँ से दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज पाँच सौ तीस के लेवल को कल अगर बाय करता है तो आपको पाँच सौ तीस पे इसको बाय करके पाँच सौ अस्सी के टारगेट के लिए छोड़ देना है और स्टॉप लॉस आपको रखना रहेगा यहाँ पे वापस से पाँच सौ पंद्रह रुपए का। यदि स्टॉक पाँच सौ पंद्रह के नीचे फिर से आएगा पाँच सौ तीस के ऊपर जाने के बाद तो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस को एग्जिट कर जाना है। तो फ्रेंड ये था हमारा व्यू टेक्निकल एनालिसिस और fundamental analysis Laurus lab share को लेकर के। फ्रेंड इसी तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.